मैं आदर्ष ननंगपता वरिष्ट पत्रकार, स्वाधीनता आंदुलन में आगरा का विश्यश यूगदान रहा है। किसी जमाने में यहां क्रांतकारी और अमर सहीद, स्वाधार भगे सिंग, संद्शियकर राजगरू आधी ने बंप शक्टी डाली और यहां से बने बंप का विश्पोर्ट एसम्बली में भी किया गया था। उस मात्र भूमी से आज हम स्वतंत्रता अंदुलन के परपरिच में आगरा का स्वतंत्रता समर इस स्रंखला सुरू कर रहे हैं और इस स्रंखला में हम समय समय पर आपको स्वतंत्रता अंदुलन के बारे में बताएंगे, महते पुन जान करे देंगे, जो आप पसंद और लगातार आप देशवक्ती भावना से उत्परूत होते रहेंगे, ऐसा हमारा प्रयास रहेगा, और हमारा यह भी प्रयास रहें, कि सारे फेक्ट आपके इस भावने मजबूती के साथ आएं, और परंप्रा को और देशवक्ती को हम लगातार बनाए रखेंगे. आज का जो हमारा विशे है, वह है इंद्रचन पैंगोरिया, सहीद हुए इंद्रचन पैंगोरिया को अंग्रियों की पिटाई से इतने आहत हो गई, कि उनको जेल में ही उनका निधन हो गया, आज हम उस पर चर्चा करते हैं. बहरती स्वाधीन तांदुलन में इस महायग्य में जो आहुतिय दी गई, उनमें आधिकांस नोजवानी थे, जिनोंने न अपने परवार की चिंता की, न भविश्य की फासी की फंदों को चुमलिया, गोलिया खाई, या फ़र बिटिस के, बिटिस पिलिस के अताचारों से तिल-तिल कर, जेलों में घुट-घुट कर अपने प्राणों उच्रह कर दिये, अमर सहीद इंदचन पैंगोरिया भी एक ऐसे ही 32 वर्षी देश वक्त थे जो हर सुबह इंकलाव जिन्दावाद, इंकलाव जिन्दावाद बुलती थे, जिससे आक्रोशित अंग्रेज सिप यह घुटना सरुनी से ब्यालिस की है, अगस्त करांती का आभान हुआरे राष्ट पिता महात्मा गांदी ने बुम्बई में आयुत महासवामी किया था, और उन्होंने मंत्र दिया था देश वाचियों को, अंग्रेजो भारत छोडो, करो या मरो, इस आभान के साथ पूर इतरह से बेकाबू हो गई, सरकारी कारालों में लगाई गई, रेल की पट्रियां खाले गई, हर तरफ आंदुलन ही आंदुलन थे, इस आंदुलन के तहत, राया स्टेशन जो मुथरा में था, उसको फूकने के लिए आगरा और मुथरा के यवकों का इदिल पहुचा, उन प्रसाद, ओंकार नाथ, राम बावू, भावान दास आदिसा मिल थी, लेकिन मुख्वर की सूचना पुलिस पर पहले ही पहुच गई, और वो सतर को गई, उसने इन सवी को ग्रिफ्टार कर लिया, इन ग्रिफ्टार लोगों में इंदिसिंद पैंगोरियावी थे, उनको भारत रच्छा कानून की धारा 35 और 38 के तहट दो वर्ष की सजा दी गई और मुथ्टा की जला जिल भीद दिया, उसके बाद आगरा जिला कारागार में रखने के बाद उन्हें कोलकता की अलिपुर जेल में पहुचा दिया गया, जेल में पहुच कर उन्होंने एक नया कर बना लिया, इंदेशन पहुचा दिया, सुबह उठते और प्रते दिन इनकलाव जिन्दाबाद, इनकलाव जिन्दाबाद, इनकलाव जिन्दाबाद का जैगोश करते, यह सुनकर वहां के जेलर का पारहाई हो जाता और उन्हें बेरहमी से पिटवाता था, लेकिन इतने पिटने के बावजूद भी उनके जोस में कोई कमी ने आती थी, हार कर अंग्रेजी प्रसासन ने उन्हें सुल्तानपूर की जेल भेद दिया, इस अलिपूर में जो पिटाई हुई थी, उससे उनका सरीर जरजर हो चुका था, बीमार हो चुका था, और एक जन्वरी मी से तेतालिस को उन्होंने अंतिम सांस ली, यह आगरा का लाडाला सहीद, वहां सहीद हो गया, इंदचंद पहंगोरिया के वारे में मैं आपको और व्यक्तिकत जानकारी दे दू, उनका जन्व, उन्नीस से ग्यारे में आगरा की फतेवा तेसिल के गाव, जे नगर में, चिकत प्राजपतराय की छोटी भेन थी, इंदचंद के भाई, डाक्टर हरेशन पैंगोरिया भी कई वार जेल हो आए थे, उन्नीस से उन्तालिस में, एमेस्टी की परिच्छा उत्तिर्ण करने के बाद, स्वाधिन्ता, आंजुलमने कूद पड़े, इंदचंद पैंगोरिया ज इंदचंद पैंगोरिया जी की जो साहधत होई उसका उनको कोई मान समान नहीं मिल पाया, ना सासन ने, उनकी सुदली, ना परसासन ने, समाज के लोग तो ने जैसे भूली गए थे, उनकी याद में न कोई कारकम होगा, न कोई आयूजन होगा, आज मैं उस अनमोल हीरे को स्वतनता संग्राम के उस यूद्धा को मैं नमन करता हूँ और अपनी कोट कोट सिद्धान जले रपत करता हूँ, मेरा मेरी परार्तना है, मेरा अनलोज है कि नई पीड़ी इस क्रांतकारी से सीख ले, देश वक्ती की पिरेणा ले और देश को आगे बढ़ाने के लिए द के साथ ही हम ने यह स्रंकला शुरू कर दी है, हम स्वतनतता आंदुलन के करांतिकारियों, सहीदों, स्वाधीनता सेनानियों और क्रांति स्थलों के बारे में भी समय समय पर चर्चा करेंगे, इसके लिए आप सुनती रहिए, ब्रज बांडिये झाल शुरू झाल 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 झाल